अलो दोस्तों विजे के निए आपका एक बार फिर से स्वागत तो जेसा कि अभी हमने साजेदारी पूरा कवर कर लिया मतलब मेरे एंड से मुझे लगज जीतना टॉपिक लग रहे थे साजेदारी में वह पूरे मैंने कवर कर दिया हैं तो आपको एक्जामीनर उसतलाव विधी और जो अधिलाव विधी है वो और पूंजी करण विधी है ये तीन विधी है जिनसे एक्जामीनर आपसे एक्जाम में एक प्रेक्टिकल छोटा सा कॉश्चन बना करके एक माक्स के लिए पूछ सकता है तो मुझे युसरा लगा कि आपको इसमें धिक्कत ना आ है तो इसलिए मैं जो यह वीडियो बना रहा हूं यह क्या करूँगा मैं इस वीडियो में एक बार हम किया किसको कवर कर लेंगे इन वीधीयों को पूंहाँ वापत से ताकि आपको इसमें फिर कोई प्रॉब्लम ना रहे, ठीक है, तो मैंने ये सोचा है कि एक वीडियो में, पिछली वीडियो जब मैंने बनाई थी, कहाती कि मुल्यांकन की विदिया, तो उसमें आल्मोस्ट मैंने सारी जो है, विदियां कवर कर ली थी, वो आपने देखा होग ताकिया, उसमें मैंने ये आपको प्रेक्टिकल हैा था, ठीक हैं, उसके बाद मैंने सब चीजे बताइं थी, उसके बाद फिर मैंने ये आपको कौशन सॉल कर था, हमने करा था, क्लास में, पर फ्रॉफिट बेसिस, मतलब अधिलाभ वीधी जिसे कहा जाता है, ये मैंने प वीडियो का परपस बनाने का यह है कि आपको यह जो भी विधियां है इनमें confusion ना रहे है तो confusion को दूर करने के लिए एक तो में क्या करने वाला हूं कि यह सारी जो भी मुझे लग रहा है कि जिनसे capital practical question आपसे बन सकता है वो आपको पूरा में बताने वाला हूं मतलब हम क्या क इससे थी कवर करेंगे इंट फिक है ओससन लाफ विधियो दूगा इसके बाद ही में क्या करूंगा आपको अजी लाफ बीधी का वीडियो दूगा और इसके बाद में आपको दूगा這種 इसके गूंगा पूंजी करन विदी फाइदे आपको ओसतलाव विधी में confusion आ गया किसर ये वाली विधी में को भूल गई हूं या मुझे याद नहीं आ रही है तो आप क्या करेंगे ये वीडियो खोलेंगे और इसमें आपको क्या हो जाएगा ओसतलाव विधी का question आप इससे देख करके वापस से अपना concept वापस वह method को मैं follow कर वह method को मैं ले लूँगा और उस पर एक वीडियो बना दूँगा इसे करके मैं आपको तीन वीडियो दूँगा जिनका ज्यादा हम कोशिश करेंगे कि उनको मैं ज्यादा time ना लूँ क्योंकि मैंने पहले आपको बता रखा अच्छे से समझाया था बट मु हो जाए तो देंगे ओसत मतलब क्या होता है लुए को कि क्या होता है कि अब तो ऱजेने संख्याओं को यह करते हैं उसके टोटल से लिवाइट कर देते वहीरेज निकलता है जो डो जीटनी संख्या एं जैसे मालीजे 1 2 3 4 पांच और यह मालीजे 6 तो यह संख्याओं का जो हम उससे divide कर देंगे, तो हमारे पास जो value आती है, वो क्या आती है, इन सब का क्या आती है, average आती है, यही है यह method क्या बोलती है, यह method बोलती है, ओसत लाब विधी, मतलब कैसा profit पर विधी, कैसे profit से goodwill का calculation किया जा रहा है, ओसत मतलब average profit को ले करके किसका average profit को ले करके, किसका valuation निकाली जा रही है, तो वो निकाली जा रही है, ख्याती की, मतलब goodwill की valuation किसके आधार पर की जा रही है, ओसत profit के आधार पर, यह method होती है, मैंने, इसकी theory अभी मैं नहीं पढ़ूँगा, theory हम speed में पढ़ लेंगे, मैं इसके practical आपको समझा दे लहाँ, ठीक है, तो एक बार से एकदम speed में हम पढ़ लेते हैं, कि देखिए, विभिन वर्षों के लाभों के आधार पर क्या किया जाता है, ओसत ग्याद किया जाता है, विभिन वर्षों आईगी यहां पर वो किसी profit होगी हमारा वो profit होगा average profit ठीक है यह यह बोल रहा है इस मामले में पिछले वर्सों के ओसत मुनाफ़े को किसी भी अपेक्षित के लिए समयोजित किया जाता है और भविश्य में परिवर्तन नीड़ने और बात्चित के आधार पर वर्सों की संख रहे हैं यह व्यपाइर में इस तरह का profit आणे वाले चार सालों तक तो और इतना अच्छा profit होगा तो हम का करते हैं अपको लुटते हैं उसका बात हुई है यह वर्सों के संक्या है यह आधारीट होतों यह तो बस उसका दो निकलके आती है अब ये दो का इंटू करने के बाद इसी को क्या बोलते हैं, इसी को बोलते हैं, गुडविल, इसी को क्या बोलते हैं, इसी को बोला जाता है, गुडविल, तो ये कैसे निकलती है, ये निकलती है, ओसत विधी के आधार पर, कैसी, ओसत लाव विधी के आधार पर, ये एक्ज मार्किंग होनी चाहिए चलिए तो देखिये औस अतलाब भी थी इवरेजज प्रॉफित तो अब हम मान लेते हैं एक्जामपल ले लेते एक्गेड की लिए हम लेते एक मिनट एकजामपल में 48,000 48,000 रुपए हमने profit लिया ये किस साल का profit है पहले साल का मतलब जो हमारे जिस example में दिया हुआ है उसमें क्या है पहले साल में कितना profit कमाई है उस पहले में profit कमाई है 48,000 रुपए दूसरे साल का profit लिखे है अब दूसरे साल का profit लिख लिजे दूसरे साल उस firm में कितना profit कमाया तो अब टोटल प्रॉफिट कितना आ गिया बस अब यह क्या रहा है यह प्रॉफिट कौन-कौन से साल का रहा है कि पहले साल ने फर्मे ने इतना प्रॉफिट कमाया साथ हजार का और तीसरे साल में फर्मे ने जो प्रॉफिट कमाया है वो कमाया है 36,000 रुपे का profit समझ में आई तो ये क्या हो गई ये हो गया उस firm का 3 सालों का profit अब question क्या बोलेगा question इसी तरह का एक छोटा सा example आपको देगा और बोलेगा कि इसको अगर आप वो रखेंगे तो ये बोलतेगा एक firm है देखें example किस तरह का exam में बनके रहा है कि एक firm है जिसमें A और B साज़ेदार है क्या बोलेगे A और B साज़ेदार है अब ख्याती का मुल्यांगन करना होगा तो बस वो क्या बोलतेगे A B साज़ेदार है उनके profit नीमनल प्रकार से दिये गए है जो कि 2 वर्सों के मूले के 2 वर्सों के मूले के आधार पर ख्याती ग्यात करें 2 वर्सों के गुना के आधार पर ख्याती ग्यात करें तो वो क्या देदेंगे 2 वर्सों 3 वर्सों ऐसा एक figure देदेंगे 2 वर्सों के मूले के आधार पर ख्याती ग्यात करें तो आप हमारे पास कि आ जाएगा एवेरेज प्रोफिट तो टोटल कितना हो रहा है देखिए 48 प्लस 60 तो कितना हो जाएगा एक लाख आठ हजार में 36 जोड़ देंगे तो 36 जोड़ देंगे फटाफट से जोड़ दीजे 37 भी तो कितना आ जाएगा टोटल आप तो कही बार कराकर ये अपने ख़ोड़से करा करें कि आप खुद से जोड़ देजिन वहां पर आपके पास क्या हो को थोड़ी स़ देद्याठ घि में ये हम चैट्ते चोड़ हैं तो हम्हारा क्वार चैने आमि कि एक लाक Chaosmesा रुप हप hypothalamarika ये वो ऊंड़ेंगatingि आगया है ये कितने साल का तॉटल के सिने ये तीने क्या ले लेंगे यहां पर average profit और जब exam में अगर यह question आए तो आपको यह इसा लिखना नहीं है average profit नहीं आपको तो क्या करना है यह सारी detail आपको exam में नहीं बनानी है यह तो अभी मैं समझा रहा हूँ आप घर पे लिखेंगे तो भी आप समझते भी लिखेंगे पर exam में आपका यह figure ही आना चिया केवल इतना figure ठीक है और कुछ नहीं आना चीव क्यों क्यों क्योंकि एक एक second काम का है तो हम क्यों लिखेंगे अब हम क्या करेंगे तीन से डिवाइट कर देंगे, तीन से फटा-फट से डिवाइट कर दीजे, तो देखिए, करिए फटा-फट से डिवाइट, तो देखिए, क्या आ जाएगा आपका, देखिए, फटा-फट से डिवाइट करिए, तीन से, तीन से डिवाइट करिए, तो देखिए, क्या हम पहले, कितनी बार जाएगा 12,도 चार बार बार, अब फिर क्या बचा हमारे पास, फिर कितना बचा है यहां से, 12 दो बचे तो कितने होगा, 24, यहां से 2 बच गए, 12 तो आगया यह, 24, बारा चार बार चार गया बचे कितने दो तो इधर आ गया चुबिस चुबिस कितने आड़ तीन के पाड़े में चुबिस कितनी बार आता है तो वो आता है आड़ बार कितनी बार आता है आड़ बार तो यह 48,000 रुपय आए अब यह 48,000 रुपय क्या है average profit है क्या है यह हमारा average profit है यह क्या आगी है हमारा average profit कितना आगी है 48,000 रुपे अब अगर हमको exam में question दिया रेगा तो वो देगा कि ख्याती का मुल्य 2 वर्सों के मुल्य के अधार पर लिया गया 2 वर्सों के क्या लिखा गया तो ओसातलाप के 2 वर्सों के गुना के आदार पर, इस तरह का एक word देगा और उसमें क्या देगा? 2 वर्स लिखा रेगा और उसके एक figure लिखा देगा, जीन से इसमें क्या दिया है, 2 वर्स, 3 वर्स, मान लिजी, हमारे example में क्या दिया रहता है? कि ख्याति का मुल्यांकन दो वर्सों की गुना के आधार पर किया जाए तो हमारे कितने का वेट देना है हमको two years two का वेट देना है तो बस अब जो हमारे पास figure आएगा ना वो क्या होगी हमारी goodwill होगी वो क्या होगी हमारी firm की goodwill होगी और उसका मुली कितना होगा तो देखिए 48 exam में question में क्या बोल रहा है वो दो वर्सों के मुली का जाएगा तो हम इसमें क्या कर देंगे दो का into कर देंगे तो अब यह जो हमारे पास answer आया है अब यह जो हमारे पास answer आया है यह क्या आया है 96,000 रुपे यह क्या आया है यह आई है goodwill किसकी goodwill आई है यह firm की goodwill आई है 99,000 रुपे क्या है यह किसकी goodwill है तो यह है firm की goodwill और firm की goodwill है और इसकी value कैसी है इसकी value full है full value है value कैसी है तो value अभी जो दी हुई है 96,000 रुपे यह full value है मतलब 100% value कितनी है firm की 100% value जो firm की goodwill की है वो कितनी है 96,000 रुपे बात समझ माई ये goodwill किसकी है तो ये goodwill है firm की काम की बात क्या है ये goodwill किसकी है firm की है और उसकी value कितनी 96,000 रुपे किसे निकले की ये समझ माई है एक simple सा एक number में ये question आपसे पूछा जा सकता है क्योंकि इसमें जो calculation है वो एक number के लायक है उससे ज्यादा की value है पर अगर exam में इससे question पूछा जाएगा तो इतना question examiner आपसे पूछेगा तो इतना पूछ लेगा तो आपको एक number free में नहीं दे रहा प्लस करा रहा है इसमें आप गलती ना कर दे फिर वो डिवाइट करा रहा फिर उसके बाद क्या निकलेगा आपके पास average profit निकलेगा और उससे फिर जितने वर्सों का उन्हों ने दिया हुआ जैसे हमारे example में हमने लिया था दो वर्स तो हमारी तब जाके क्या निकलेगी गुडविल निकलेगी ठीक है ये समझ में आया तो ये गुडविल जो भी हमने निकाली वो कैसे निकाली ओसत विधी से और ओसत विधी में भी हमने कैसे निकाली ओसत्विदेवी हमने निकाली नॉर्मल इसमें के लिए हमने वेट नहीं लिया वेट वाला मैंने एक्जामपल आपको समझाया था प्रिवेस क्लास में ये क्लास अच्छे से देख लिजेगा क्योंकि वापस से समझाओंगा तो ओर टाइम लगेगा आपका तो इसलिए नहीं समझा रहा हूँ देखे इसमें हमने क्या दिया था वेट हम कब देते हैं मैंने आपको इसका नीचे दिया था क्या दिया था वेट हम तब देते हैं जब क्या हो या तो प्रॉफिट बढ़ रहे हो मतलब क्या हो प्रॉफिट कैसे हो रहा हो लगातार बढ़ रहा है तो हम वेट देते हैं प्रॉफिट मतलब तब हम क्या होता है जो हमारे एवरेज प्रॉफिट निकालने के लिए हम क्या देते हैं वेट देते हैं उस साल के एर का या फिर क्या हो लगातार प्रॉफिट क्या हो रहा हो लगातार प्रॉफिट क्या हो रहा हो कम हो रहा हो लगातार प्रॉफिट कम हो रहा हो मतलब कैसा दस हजार पहले दस लाग प्रॉफिट था फिर कैसा हो गया प्रॉफिट बीस लाग हो गया फिर तीस लाग हो गया फिर च का फर्म का जो प्रॉफिट है वो लगातार क्या हो रहा है बढ़ रहा है इसमे एक ट्रेंड फॉलो हो रहा है कि फर्म का प्रॉफिट कैसा हो रहा है लगातार कम हो रहा है तो जब ऐसा ट्रेंड मिले जिसमें क्या हो लगातार प्रॉफिट बढ़े या तो लगातार बहर देते हैं क्या देते हैं और को ऐसे निकालते हैं वोसत लाव टेकर के हमारा इंड़ेृइज निकाला जाता है बात समझ में आई, कभी ये दिया जाएगा भार जब या तो profit एक जैसा बढ़ते करम में हो या profit के सा एक जैसा गिरते करम में हो मतलब देखिए लगातार गिर रहा है इसा नहीं हुआ कि किसी साल profit बढ़ गया किसी साल कम हो गया एकदम से मतलब ऐसा कभी नहीं होगा कब वेटेड एवरेज नहीं लगाएंगे कब वेटेड एवरेज नहीं लगाएंगे मानले 10, 20, 30 देखिए बढ़ रहा है 10, 20, 30 अब इस साल, चोथे साल जो फर्स्ट एयर है ये सेकंड एयर है, थर्ड एयर है तो कि मैं इसको एक्जामपल से यहाँ पर समझा देता हूँ कब ट्रेंड लगता है ये लिख भी लीजेगा आप कि कब वेटेड एवरेज से निकालेगे भारीत उसातलाव भी भारीत कब लेते हैं दिहां है, तो देखिए Case union 1 case union 1, example number 1 डेखें kya हो रहा है ये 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 ये। ये जैसा बनाुत्य है एक बहूत्य है 1,2 sleek और प्रॉफिट देखें देखिये 10,00, रुपए 20,00, 30,00, प्योपए 35,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 अतलाव भारी तो सतलाव भी दिला गए मतलब क्या करेंगे हम वेट देंगे किसका वेट देंगे एर का इस एर का इस प्रॉफिट में क्या देंगे वेट देंगे इस एर का इस प्रॉफिट में क्या देंगे वेट देंगे इस एर का इस एर का और इन सब एर का क्या करेंगे उनके relevant year में क्या देंगे weight देंगे मतलब 10 into 1 जो हमारा आएगा example में जिसे यहाँ पर क्या आएगा 10 लाक रुपे ऐसे करके हम और यहाँ पर क्या आएगा 20 लाक रुपे का profit है year कितना है year कुन सा है दूसरा तो हम इसमें weight देंगे तो 40 लाक रुपे इस प्रकार से हम weighted average करके क्या निकालेंगे हमारा जो आएगा फिर your total weight profit आएगा और इसको divide भी करेंगे इसके weight से तब हमारे पास जो profit आएगा उसको हम goodwill calculation मिलेंगे तो यह case number कौन सा है जिसमें profit क्या हो रहे है profit बढ़ रहा है इसमें क्या हो रहा है इसमें क्या हो रहा है profit जो है वो बढ़ रहा है तो भी इसमें weight देंगे ठीके profit क्या हो रहा है उपर की तरफ जा रहा है case number 2 लिखिए अब case number 2 case number 2 क्या बोल रहा है case number 2 अब देखिए case number 2 है किसमें क्या है year है किसमें year दे रखें year 1, 2, 3, 4 और 5 year देरखे और 7 में क्या दे रखा है प्रॉफिट 以他 यह और Allah telephone कोषिच यह तीस लाग की जगह 35 विए तुब सोचे कि 30 tp और सब्सक्राइल था यहां पर लगती है बेटेड है से हम प्रोफिट निकालते हैं ये कौन सा है ये कौन सा एक्जामपल है ये एक्जामपल है प्रॉफिट जिसमें क्या हो रहा है प्रॉफिट जिसमें क्या हो रहा है कम हो रहा है बात समझ में आई तो भारित लाव विदी हम कब लगाते हैं अब केस नंबर थ्री लिखिए केस नंबर थ्री एक end-save profit को लिए जाता है इसा आपका doubt हो जाएगा अब मांलेजीये यह एक और one hour example by क्या हुरा ere इयर क्या है कि यहां पर पॉफिट दिया होगा यहां पर क्या डिया होआ यहां पर दिया हुआ है प्रॉफिट फेले साल 10 लाग रुपे का दूसरे साल 30 लाग का चोथे साल कितना हो गया दूसरे साल 30 लाग का तीसरे साल 20 लाग का प्रॉफिट हुआ और चोथे लाग का चोथे साल फिर क्या हो गया 25 लाग का प्रॉफिट हो गया पांचवे साल 35 ला फिर क्या हुआ प्रॉफिट नीचे गिरा फिर प्रॉफिट क्या हुआ बढ़ा मतलब इसका ग्राफ बनाया जाए तो इस तरह से बनेगा और फिर ग्राफ हलका सा गिरेगा फिर उठेगा वो फिर ये चलने लग जाएगा इस तरह से प्रॉफिट बनाए तो अब इसमें क्या बाविध का उपयोग कहा किया जाता है जब लगाता प्रफिट गिटि रहा होता है दोनों यहां एसा कुछ मि नहीं समझ में अब यहां पर हम भारित वह स्वेट्ब देन बारे मीं कोमिठ ऐसांपल में समझा धिया था यह वापस संजा देता हूं कोई confusion नहीं रखना अपन को इसलिए मैं समझा ही देता हूं आपको ठीक है तो देखें ये हमको क्या दे रखा है उधारन के Liuq पांच वर्सों को क्या दे रखा है पांच वर्सों का 1 Mini तो 5000 वर्सों का हमें क्या दे रखा है 5000 का हमें यहाँ पर लाब दे रखा क्या है profit कितना है 30 फिर क्या हो गया 40 फिर क्या हो गया 50 फिर क्या हो गया 60 और फिर क्या हो गया 70 क्या एक ट्रेंड फॉलो हो रहा है यहां पर क्या एक ट्रेंड फॉलो हो रहा है तो मैंने आपको यह पिछली अग्जांपल में वाएक इता हमारे यह क्या हैguard कि इसका मतलब क्या होता है कि यहां पर पर देखिए इसको अभी मैं पहरे joking करा देता हो फिर यसा क्यों कृण चाहरे यह बथा निकाल लेते हैं ई keen 1, year 2, year 3, year 4, year 5. यह हमारे total यह year हो गए. प्रॉफिट कितना है यहां का 30,000 रुपे, दूसरे साल का क्या है 40,000 रुपे, और तीसरे साल का कितना है 50,000 रुपे, और चोथे साल का कितना है 30 साल का है 60,000 रुपे, और जो 5 साल का है वो कितना है 70,000 रुपे, अब हम क्या करेंगे, अब इसका वेट देंगे, किसका वेट देंगे, इन येरों का वेट देंगे, किस पर वेट देंगे, प्रॉफिट पर वेट देंगे, किस पर वेट देंगे, हमारे प्रॉफिट पर वे चार और यह पांच यह वेट क्या है यह वेट और कुछ नहीं है यह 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 है कि इसका हम वेट देंगे तो जैसे हम मतलब यह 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 नहीं भी लिखते तो भी नहीं यह पर मेरे अंदर आपको समझाने के लिए दे दिया है यहां पर कि देखें वेट भी हम किसका देते उ उस साल से relevant साल की देते उस profit के relevant शाल profit का ही जो है हम वेट देते येर कहीं तो अब पेले साल हमारा क्या आएगा 30,000 रुपे वेट दो साल कितना है गर 40,000 रुपे क्योंकि 40,000 हर है और 2 गा इंटू कर देंगे तो हमारा क्या आजाएगा 80,000 रुपे जो है वो आ जाएगा तीसरे साल कितना होगा तीसरे साल देखें पचास हजार में कितने का इंटू करेंगे कितने साल का वेट देने तीसरे साल में आ रहा है तो यहां पर क्या आ जाएगा देड़ लाक रुपय और चोथे साल कितना आ जाएगा चोथे साल देखे चेड चोख चोबिस दो लाक चालिस हजार रुपय और पांच हजाएगा 70,000 पर 5 का वेट देदेंगे तो 37,35 3,50,000 रुपे ठीक है ये क्या हो गया? वेट हो गया अब हम ये टोटल करेंगे तो हमारा क्या आ जागा? वेटेड प्रॉफिट आ जागा कैसा प्रॉफिट आ जागा? वेटेड प्रॉफिट मतलब भारित लाब वेटेड प्रॉफिट इनका टोटल जब हम करेंगे तो वो क्या जागा? वेटेड प्रॉफिट और हमको क्या निकालना है? एवेज प्रॉफिट उसाद लाब इदी में हम क्या करते है? एवेज निकालते हैं ये बात तो आपको किलियर है क्या नहीं? Average कब होगा? जब हम इसको divide करेंगे. किस से इसके year के weight से? तो total कितना हा रहा है? देखिए 15 इसका weight से divide करेंगे. किस से divide करेंगे? weight से. weight के total से. तो देखिए कितना है? 1 और 3 3, 1 और 2, 3, 3, 3, 6 6 और 4, 10, 10 और 5, 15. तो हमारा weight कितना आ गिया? जोँजे 5, 5, 10, 10 और 3, रुके 3 और 8, 8 और 3, 11, 11 और 5, 16, 16 और 4, 20, 20 और 5, 25, 25 का 5, हाँध कैंड ़ो, कितने हो गए, 2 ओर 1, 3, 3 तीन और 2, 5, 5 और 3, 8, कितना हो गया हमारा, आट लाग पचास हजार. आट लाग पचास हजार ये कै आगया? भारित Profit. मतलब केसा Profit? भारित Profit. केसा Profit आया हमारा? भारित Profit. मतलब pert Profit. अब हमको क्या निकालना? आवरेज Profit. तो ये भारित लाव को, साललाग 80,000 को हम 15-15 से डिवाइड करेंगे. तो हमारे पास क्या आएगा average profit तो average profit देखें कितना आगिया हमारा average profit आगिया 5666 रुपए ठीक है अब हमको ख्याती का मूली निकालने के लिए वो देई देंगे जिसे हमारे इस example में कितना देदिया तो तीन वर्सों का करा हमने जैसे इसमें इंटू तो हमारे पास क्या आगिया खाती का मूल मतलब Goodwill की वेल्यू Goodwill की वेल्यू कितनी हो जाएगी तो बस तीन का इंटू करेंगे तो हमारा क्या आजाएगा 170,000 लाग 170,000 क्या आगई हमारी Goodwill की वेल्यू आ गई कोई डाउट एवरेज प्रॉफिट मेथड है देखें मैं इसलिए समझा रहा हूँ एक बार वापस से आपको कि इसमें से मुझे लग रहा है कि एक्जाम में कोश्चन आ जाए तो आपको पता होना चाहिए तो ये मैंने बता दिया तो ये एवरेज प्रॉफिट मेथड को हैं आप यहीं रोक देता हूँ क्यों क्योंकि एवरेज प्रॉफिट मेथड को कभी आपको भोविष्ट में बी देखना być तो आप ये वीडियो खोल लेना और एवरेज प्रॉफिट से एलेटेड अपने concept दूर कर लेना वेसे मुझे अम्मीद होगी कि आप आपको भी अपनी class को video class देखने की जरुवत नहीं पड़ेगी आप कर लेंगे, ये वापस से मैंने example solve कर दिया, ये example note कर लेना notes में example मैंने note नहीं किया था कि मैं आपको समझाती में note कर वाऊंगा इसलिए मैंने वापर solve नहीं किया था ठीक है, समझ मैं ये सारा example note कर लिया, ये train note कर लिया exam में कई बार question इसी पर पूछ सकते हैं आप से, ये question इसी पर based question पूछ लेंगे वो कि कहना भारी तो सतलाव विधी कब लागू होगी, तो आपको ये पता हो ये word है मेरा, तो मैं उसे सुधार रहा हूँ समझ मैं ये बात, तो ये हम जल से जल क्या करेंगे, इनके बाद वो दो वीडियो भी मैं आपको दे दूँगा, तो ये complete होगे हमारी साजेदारी, 10 से 20 question, 20 से 20 question, 25 question में लाऊंगा आपके लिए, ताकि आपका एक overview बन जाए, practice करने के लिए, question हो का MCQ लिए होँगा 20, 25 MCQ से ज़्यादा 25 MCQ हम solve करेंगे क्योंकि हमारा target का है, syllabus complete करना syllabus, आप जब MCQ solve करेंगे तो आपको समझ में आएगा, कि आपने पढ़ा हुआ है, तो आपसे बनेगा एक्जाम में question अलग नहीं आएगे, concept अगर clear है तो हम बना ले जाएंगे question, ये बात ध्यान रखेंगे तो ओसत लाव विदी का ये वीडियो समाप्त होता है, मैं इस वीडियो को यही पर समाप्त करता हूँ, इसके बाद मैं आपके लिए लाओंगा, अधी लाव विधी खीक है? ये वीडियो देखिए अधी लाव विधी में, अगर आपको कोई doubt हो किसी को लग रहा हो कि अधी लाव विधी सर डाउट है तो देख लीजे, अधी लाव विधी को देख लीजे उससे later कोई question हो, तो अधिला विदी आपने पढ़ियो और उसे लेटर कोई कोशन हो तो आप वो मुझे सेयर कर सकते हैं तो हम अभी वीडियो जब लाएंगे तो उसमें बना लेंगे ओके तो ये वीडियो यहीं तक है तो वीडियो को यहीं पर ही में समाप्त करता हूँ नमस्कार